नमस्कार मैं है उलशका, रोजगार समाचार में आपका स्वागत है आज के टॉफ फाइब जॉब वेकेंसिस के बारे में हम बात करेंगे साउथ इस्टर रेलवे, नुक्लियर पावर कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया लिमिटेट याने की एनपी सी आईल बैंक ओब बरोदा, गार्दन ब्रीट, शिप बिल्डर्स और इंजिनियर्स और इंजिनियर्स इंडिया लिमिटेट के द्वारा निकाली गई बहालियों के बारे में शुरू करने से पहले आपको बता दे कि इन टॉफ फाइब जॉब वेकेंसिस में हम उन सभी जॉब के बारे में आपको बताने जा रहे हैं जिसके लिए देश के किसे भी राज की कैंड़िरेट फॉर्म बर सकते हैं तो आईए जानते हैं आज की टॉप फाइब जॉब वेकेंसिस के बारे में सबसे पहले हम बात करेंगे साउथ इस्टन डेलवे के द्वारा निकाली गई डिक्तियों के बारे में जिसमें पत का नाम है ट्रेड एपरेंटिस टोटल नमबर वेकेंसिस की बात की जाए तो कुल मिलाकर 1785 वेकेंसिस आई है इसमें और अगर हम बात करें श्यक्षन की योगता की तो इसमें 10 वी, 12 वी और ITI डिगरी का होना जरूरी है उम्रसीमा की बात करें तो उम्रसीमा 15 साल से 24 साल के बीच होनी चाहिए एक जनवरी 2022 के अनुसार वही हम बात करें आविदन फी की तो SC, ST, PWD और किसी भी कैटेगरी की महिलाओं को कोई भी तरह की फी नहीं देनी पड़ेगी लेकिन अदर्स के लिए ग्या चार्ज 100 रुपे रखी गई है वही हम बात करें अन्तिम तारीक की तो फॉर्म बढ़ने की अन्तिम तारीक 14 दिसमबर 2020 है आधिकारी की वेबसाइट की बात करें तो यहाँ ser.indianrailways.gov.in है जिस पर जाकर आप आविदन डाल सकते हैं अब हम बात करेंगे Nuclear Power Corporation of India Limited यानि की NPCIL के द्वारा निकाले गई तिक्तियों के बारे में जिसमें पत का नाम है इस टाइप पे इंडियरी ट्रेनी, असिस्टेंट, फार्मेसिस, टेकनेसियन, इस्टेनो ग्रेड वन और नर्स टोडल नमर ओफ वेकंस की बात की जाए तो कुल मिलाकर 72 पदों पर बहाली निकाली गई है श्वक्चने की योगिता की बात की जाए तो अलग-अलग पोश्ट के लिए अलग-अलग क्वैलिफिकेशन मांगी गए हैं जिसमें से मैट्रिक, इंटर, आईटी आई की डिगरी होना, बैचलर, इंजिनिरिंग डिप्लोमा, नर्सिंग डिप्लोमा और कुछ टाइपिंग स्किल्स भी मांगी गई है बात की जाए उम्रसिमा की तो इसमें 18 से 30 साल के बीच उम्रसिमा होनी चाहिए वही आविदन फी की बात करें तो किसी भी तरह की फी नहीं लग रही है अंतिम तारिक की बात की जाए तो साम 4 बजी तक 27 दिसंबर 2020 तक ही आप आविदन कर सकते हैं वही हम बात करें आदिकार एक वेबसाइट की तो npcilcareers.co.in पर जाकर आप आविदन डाल सकते हैं अब हम बात करेंगे बैंक और बड़ोधा की द्वारा निकाली गई रिक्तियों की बारे में जिसमें पत का नाम है डेटा साइंटिस्ट, डेटा इंजीनियर, टोटल नमबर वेकेंस की बात की जाए तो कुल मिलाकर 15 पदों पर बहाली निकाली गई है श्रेक्षने की योगिता की बात की जाए तो इसमें BE, BTEC या फिर ME, MTEC या फिर ग्रेजवेट होना जरूरी है साथ ही बात करें, उम्र सिमा की तो यह 25 से 40 साल के बीच अलग-अलग पदों के लिए निर्धारित की गई है वहीं आपको बता दे कि रून के नुसार कुछ केटेगरिस को एज रिलक्सेशन यारी कि उम्र सिमा में छूट भी मिल सकती है वहीं बात की जाए आविदन फी की तो SC, ST और PWD के लिए 100 रुपे आविदन शुल्क तै किये गए हैं वहीं बात करें, जनरल, OBC और EWS के द्वारा दी जाने वाली फी के बारे में तो उन्हें 600 रुपे आविदन फी लगने वाले हैं बात करें अंतिम तारीक की तो 6 December 2020 लास्ट डेट है आविदन करने के लिए बात की जाए आधिकारिक वेबसाइट की तो आप www.bankofbaroda.in पर जाकर आविदन कर सकते हैं अब हम बात करेंगे Garden Reach Ship Builders and Engineers के द्वारा निकाले गई बाहलियों के बारे में जिसमें पद का नाम है Supervisor Design Assistant टोटर नमर ओफ वेकैंस की बात की जाए तो कुल मिलाकर 15 पदों पर बहाली मांगी गई है बात करें श्रक्षन की योगिता की तो उमिदवार का CMA, CA, MCOM, Graduate, PG, Diploma, BBE, BBM इन सब में से कोई एक होना जरूरी है बात की जाए उम्रे सीमा की तो उम्रे सीमा 1 नवंबर 2020 के अनुसार 28 साल पूरी होनी चाहिए बात करें आविदवार की तो जनरल और OBC के टेक्री के उमिदवार को 471 रुपे आविदवार को लिकर लग रहे है लेकिन SC, ST और PWD नहीं देनी परेगी बात की जाए अंतिम तारीक की तो 19 दिसमबर 2020 से आविदन करनी की अंतिम तारीक है अब हम बात करेंगे ऑफिसल वेबसाइट की तो या www.grse.in has जिस पर आप जाकर आविदन बढ़ सकते हैं अब हम बात करेंगे इंजिनियर्स इंडिया लिमिटेट के द्वारा निकाली के डिक्तियों के बारे में जिसमें पत का नाम है मैनेजर, असिस्टेंट, जनरल मैनेजर, साइंटिफिक ऑफिसर, आर्किटेक्ट, सीनियर आर्किटेक्ट, टोटल नमबर वेकिंस की बात की जाए तो कुल मिलाकर पाच पदो पर आविदन मांगे गए है श्यक्षनेक योगता की बात की जाए तो मे, एम्टेक, बी, बीटेक, मसी, बी आर्क और पोश्ट ग्रेजुएट वाले आविदन डाल सकते हैं बात करें उम्रसीमा की, तो मैनेजर के लिए उम्रसीमा 36 साल है, असिस्टन जनरल मैनेजर के लिए 44 साल उम्रसीमा तै है, वहीं बात करें साइन्टिफिक ऑफिसर के लिए तो इसके लिए 30 साल होना जरूरी है, आर्किटेक्ट और सीनर आर्किटेक्ट के पदों के लिए 28 स 32 साल उमर सिमा निर्धारिज की गई है साथ ही आगको बता दी कि रूल के हिसाब से कुछ चूट भी दी जाएगी बात करें अंतिम तारिक की तो फॉर्म भरने की अंतिम तारिक 20 दिसंबर 2020 है आप आधिकारिक वेबसाइट इंजिनियर्स इंडिया.com पर जाकर आविदन डाल सकते हैं तो आज की इन टॉफ पाइब जॉब वेकेंसर्स के बारे में इतना ही तब तक के लिए देखते रहें बिहारी नियूज नवस्कार